इस वीडियो को देखोगे ना तो एक एक चीज आप जरूर नोट करोगे, क्योंकि ऐसे tips लाई हूँ जो आपको बहुत ही काम आने वाले हैं और आप उसे नोट भी जरूर करके रखेंगे। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं। हम अक्सर वॉश बेसिन के ऊपर या फिर बाथरूम में इस तरीके से कांच रखते हैं, कुछ भी अंदर किसी को दाढ़ी शेव करनी है या इयररिंग्स पहनने हैं या किसी भी काम के लिए, लेकिन क्या होता है ना उसके ऊपर पानी के छींटे गिरते हैं, कुछ गंदगी गिरती है, धूल मिट्टी गिरती है, जिसकी वजह से वो बहुत ही गंदा हो जाता है। अगर आप उसे सर्फ वगैरह से साफ करेंगे तो देखेंगे वो नए जैसा बिल्कुल नहीं चमकता। तो उसके लिए बहुत ही अच्छा टिप है, आप एक टूथब्रश ले लें, उसके ऊपर थोड़ी सी पेस्ट लगा दें और फिर उसे इस तरीके से रगड़ें, जैसे हम अपने दांत घसते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। इसे ऐसे ही थोड़ी देर के लिए छोड़ दें, दो मिनट तीन मिनट के लिए, और उसके बाद दोबारा एक बार ब्रश के साथ अच्छी तरीके से रब करने के बाद आप पानी से इसे वॉश कर लें। आप देखेंगे आपको ऐसा लगेगा कि आज ही आपने कांच लाया है। और ये मिरर सिर्फ बाथरूम के कांच के लिए नहीं है, आपकी अलमारी या किसी और तरीके से अगर आप मिरर यूज करते हैं तो उसे भी आप इसी तरीके से साफ कर सकते हैं। बस पानी से ना धोएं, फिर कपड़े से पोंछ लें, ये बिल्कुल चमचमाता हुआ साफ हो जाएगा। तो अब देख लेते हैं अगली टिप। कभी कभी ऐसा होता है कि मम्मी का ब्लाउज बेटी को पहनना है, मम्मी मोटी है बेटी पतली है, या फिर ऐसा होता है कि हम बाजार से ब्लाउज लेकर आते हैं और वो हमारे साइज से थोड़ा सा बड़ा होता है। तो एक अच्छा इलाज तो यही है कि सिलाई मशीन लो, सिलाई लगाओ, लेकिन हर किसी के घर पे तो सिलाई मशीन होती नहीं है। तो आज एक झटपट फटाफट सा करने वाला हैक आपके लिए लेके आई हूँ, जिसे जानकर आप बहुत ही खुश हो जाएंगे। आपको क्या करना है, जैसे कि ब्लाउज के आगे के साइड में ये हुक होती है या फिर किसी किसी में पीछे भी होती है, तो आपको क्या करना है कि हुक के बिल्कुल एडजेसेंट इस तरफ आपको इस तरीके से सेफ्टी पिन लगा लेना है, लेकिन अंदर की तरफ, ये देखिए, और वो वहां पे लगाना है जितना आपको टाइट करना है। समझ लीजिए आपको एक इंच टाइट करना है या दो इंच टाइट करना है, डेढ़ इंच टाइट करना है, उस हिसाब से नाप करके कितना टाइट करना है वैसे आपको ये लगा लेना है। ये देखिए मैंने एक लगाया बिल्कुल हुक के इस तरफ। इसी तरीके से जो चार हुक है चारों पे हम एक एक सेफ्टी पिन अंदर की तरफ लगा लेंगे। आप छोटे वाले पिन लगाएं ताकि जब ये ब्लाउज आप पहने तो आपको ये बिल्कुल ना चुभे। अब क्या करेंगे, हुक जो है वो इस सेफ्टी पिन के ऊपर हमें इस तरीके से लगाना है। अगर आपको ऐसा लगता है कि सेफ्टी पिन चुभ सकती है बच्चों को, तो आप उसके बजाय किसी धागे से एक आई बना लें, तो वो भी आपका ये काम कर देगा। और फिर आप देखेंगे कि जितना आप चाहते थे उतना ब्लाउज जो है वहां से टाइट हो गया है और आप इसे बहुत ही आसानी से पहन पा रहे हैं। ये जुगाड़ है, टेम्पररी सा काम है, परमानेंट करना है तो आपको सिलाई करनी पड़ेगी, लेकिन इस तरीके से एक दिन के लिए तो काम बहुत ही बढ़िया चल सकता है। तो अगर टिप पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें। और अब देख लेते हैं हमारी अगली वाली टिप। बच्चों से भी टी शर्ट्स कपड़े वगैरह फोल्ड करवाने चाहिए, मैं तो जरूर करवाती हूँ, इससे हमारा काम आसान जाता है, लेकिन अगर उसे खेल की तरह करेंगे तो और भी मजा आ जाएगा। तो आज आपके लिए दो टिप लेके आई हूँ फोल्डिंग की। एक तो ये आपने देख ली इस तरीके से, एक झटके में सिर्फ ऊपर से पकड़ा, नीचे से पकड़ा और ये टी शर्ट हो गई फोल्ड। अगर आपको समझ में नहीं आया है कि मैंने क्या किया है, किस तरीके से फोल्ड की है, तो या तो मैं दोबारा बता देती हूँ या फिर आप वीडियो को थोड़ा सा पीछे से बैक करके देख लें। ये पहली टिप है, इस तरीके से आप छोटे बड़े सारे जो टी शर्ट्स हैं उन्हें फोल्ड कर सकते हैं।
एक बार और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आपको टी शर्ट को इस तरीके से उल्टा रख देना है और उसके ऊपर कोई भी बुक रख देनी है। बुक बड़ी हो सकती है, छोटी भी हो सकती है, जिस साइज की आपको टी शर्ट फोल्डिंग करनी है उस हिसाब से बुक ले लें। फिर उसे इस तरीके से फोल्ड कर दें और ऊपर से बुक को निकाल दें। ऐसा करने से दो फायदे हैं, एक तो फटाफट तो फोल्डिंग हो ही रही है, प्लस आप जितनी अगर 10, 12, 5, 6 जितनी भी टी शर्ट्स फोल्ड कर रहे हैं सभी एक साइज में फोल्ड होंगी। तो जब आप एक साथ रखते हैं कबर्ड में तो बहुत ही अच्छी लगती है, क्योंकि बुक एक साइज की थी तो फोल्डिंग भी एक साइज की होगी। और इस टिप से आप अपने बच्चों को भी काम पे लगा सकते हैं। वो बोलते हैं नहीं मम्मा हमें तो फोल्ड करनी नहीं आती है, हमें नहीं जमती है, तो कोई बात नहीं, बुक पकड़ा दें और ये मेरी वाली वीडियो दिखा दें, फटाफट से सारे टी शर्ट्स आपके एक साइज के फोल्ड करके बच्चे रख देंगे। तो अगर आपको मेरी ये tips पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए। और अब हम देख लेते हैं हमारी अगली वाली टिप, वो भी आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाली है। चकला और बेलन धोने के बाद भी उसमें हल्का फुल्का आटा वाटा लगा रह जाता है, जिसकी वजह से रात के टाइम पे कॉकरोच, मूंगी, चींटियां उसके ऊपर आसपास फिरती रहती हैं। सुबह सबसे पहले हम टिफिन किसके लिए बनाते हैं? बच्चों के लिए। तो मन में ना एक शक सा रह जाता है कि हाय इसके ऊपर कॉकरोच घूमा होगा और मैंने इसी के ऊपर अपने बच्चे को रोटी बना के दे दी है, धोने का तो टाइम नहीं होता, फिर वो गीला हो जाता है, उस पर आटा चिपकता है। तो मैं क्या करती हूँ, इन्हीं सारे वहम से दूर रहने के लिए एक पॉलिथीन बैग लिया है जो बिल्कुल मेरे चकले बेलन के साइज का है। ये फिक्स्ड है, रोज इसी को यूज करती हूँ। इसमें चकला और बेलन डाल देती हूँ, ऊपर से बांध देती हूँ गांठ। ऐसा करने से अगर हम इसको स्लैब के ऊपर रख भी देते हैं, यहाँ वहाँ रख भी देते हैं, तो कॉकरोच चींटियां इसके ऊपर बिल्कुल नहीं घूम पाती हैं। अगले दिन आप बिल्कुल बेफिक्र होके इसे खोलें, इसे यूज करें और चाहे तो दोबारा इसी तरीके से पैक करके रख दें। जब से ये वाली टिप अपनाई है ना, एक सेटिस्फैक्शन सा है कि मैं एक अच्छी मम्मी हूँ। तो आप भी ये सेटिस्फैक्शन लें, अच्छी वाली मम्मी बने, इस तरीके से चकले बेलन को थैली के अंदर पैक करें ताकि अगले दिन आप फटाफट से इसे यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये सारे tips मेरे पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए।